Hello students, welcome to our YouTube channel Mount Education. आज हम इस वीडियो के अंदर Delhi University के स्टूडेंट्स से एक बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन करेंगे। तो आज हम इस वीडियो के अंदर किन किन पॉइंट्स के ऊपर बात करेंगे, सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ। देखो, सबसे पहली बात तो जो एग्जाम अपकमिंग मंथ्स में होने जा रहे हैं मार्च 2022 में, उन स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रही है। दूसरा, जिनके एग्जाम मई और जून में होने जा रहे हैं फोर्थ और सिक्स सेमेस्टर के, उन स्टूडेंट्स के लिए भी ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रही है। इस वीडियो के अंदर आपके जितने डाउट्स हैं, जितने एग्जाम मोड से रिलेटेड डाउट्स हैं, या फिर जो है डेट शीट से रिलेटेड डाउट है, या फिर पासिंग परसेंटेज से रिलेटेड डाउट है, सभी डाउट्स को आज हम इस वीडियो के अंदर क्लियर कर देंगे। तो आप इस वीडियो को एंड तक पूरा देखें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप हमारा Telegram Group का लिंक होगा, उसको जाके ज्वाइन कर लीजिए। उस Telegram Group में आपको डेट शीट हमने शेयर कर दी है और उस ग्रुप के अंदर आपके सभी कोर्सेज के STUDY MATERIAL जो है एक सिस्टमेटिक फॉर्म में अपलोड है, आप वहां से जाके अपनी पढ़ाई को कर सकते हैं। अब बात करते हैं हमारे आज की वीडियो के बारे में। आज हम बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने जा रहे हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए फटाफट बात करते हैं और जल्दी कवर करते हैं हमारे सारे पॉइंट्स को। सबसे पहले बात करेंगे हमारे मार्च 2022 एग्जाम, जो नेक्स्ट मंथ में एग्जाम होने जा रहे हैं, जिसकी डेट शीट कल ही रिलीज की है। देखो, उन स्टूडेंट्स की बात करूं, सबसे पहला सवाल जो स्टूडेंट्स की तरफ से आ रहा है वो ये आ रहा है कि वो डेट शीट के ऊपर टेंटेटिव लिखा हुआ है। अब टेंटेटिव डेट शीट क्या होती है? टेंटेटिव डेट शीट होती है संभावित डेट शीट, मतलब ये डेट शीट में कुछ चेंजेस भी हो सकते हैं। तो क्या चेंजेस होंगे? बिल्कुल नहीं, 99% या 100% मैं कहूँ डेट शीट जो होती है टेंटेटिव वाली वो सेम ही होती है as compare to final date sheet. तो Delhi University अभी फाइनल डेट शीट भी जारी करेगा, लेकिन उसका इंतजार बिल्कुल ना करे। वो जो है लगभग 15-20 दिन पहले एग्जाम से पहले आती है, उस टाइम पे आप कुछ नहीं कर पाएंगे। फिर अभी आपके पास लगभग एक डेढ़ महीना है तैयारी करने के लिए, आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। आप मान के चलें जो टेंटेटिव है वही फाइनल डेट शीट हो जाएगी, उसमें कोई चेंज नहीं आएगा। अब दूसरा सवाल, एग्जाम किस किस के होने जा रहे हैं? Delhi University ने किया कि आप अपनी एग्जामिनेशन ब्रांच की वेबसाइट पर एक साथ सारी डेट शीट डाल दी, बच्चे कंफ्यूज हो गए ये डेट शीट किसकी है किसकी नहीं है। तो मैं आपको यहाँ क्लियर कर देता हूँ इस वीडियो के अंदर। देखो, फर्स्ट सेमेस्टर के एग्जाम होने जा रहे हैं नेक्स्ट मंथ में, मार्च में। रेगुलर हो, एसओएल में हो, NCWEB में हो, तीनों कैटेगरी के स्टूडेंट्स के एग्जाम है नेक्स्ट मंथ। जिन्होंने एडमिशन लिया था 2021 में, यानी अभी कुछ महीने पहले, उनके एग्जाम होने जा रहे हैं। दूसरा, और किसके एग्जाम होंगे? सेकंड फेज के जो एग्जाम जो स्टूडेंट्स इंतजार कर रहे थे थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर के, कि हमारे सेकंड फेज के एग्जाम कब होंगे, तो उनके एग्जाम होने जा रहे हैं मार्च में। आप लोगों के एग्जाम फर्स्ट फेज के नवंबर दिसंबर में हुए थे, तो जिन स्टूडेंट ने मिस कर दिए उन्हीं को देना ही है सेकंड फेज के एग्जाम। जिन्होंने दे दिए थे अपने सारे एग्जाम उनको नहीं देने। जिनका एक आधा एग्जाम भी कोई मिस हो गया हो तो वो इस बार दे देना, और जिसके सारे एग्जाम मिस हुए थे तो वो तो दे ही देना सारे एग्जाम। अब बात करते हैं और किसके होने जा रहे हैं। थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर के NCWEB के जो गर्ल्स स्टूडेंट्स हैं उनके एग्जाम होंगे, जो दिसंबर 2021 में होने जा रहे थे, जो पोस्टपोन हो गए थे, हुए नहीं थे, तो अब हो रहे हैं मार्च 2022 में थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर के NCWEB के गर्ल्स स्टूडेंट्स के।
अब ये तो क्लियर हो गया कि एग्जाम किस किस के होने जा रहे हैं नेक्स्ट मंथ में। अब सवाल आता है एग्जाम मोड क्या रहेगा। देखो एग्जाम मोड की अगर मैं बात करूं, एग्जाम मोड ऑनलाइन होने के चांस है, मैं आपको शुरू से कह रहा हूँ एग्जाम मोड ज़्यादातर चांस है कि ऑनलाइन मोड में ही होंगे। कल एक न्यूज़ आई कि दिल्ली के अंदर सारे कॉलेजेस ओपन होने जा रहे हैं, तो बच्चे कंफ्यूज हो गए क्या दिल्ली यूनिवर्सिटी भी ओपन होगी। उससे रिलेटेड वीडियो कि दिल्ली यूनिवर्सिटी कब ओपन होगी कब नहीं होगी, हुई कि नहीं हुई, और दिल्ली यूनिवर्सिटी का फर्दर क्या प्लान है आगे, उससे रिलेटेड वीडियो जो है अभी थोड़ी देर में आपको इस चैनल पे मिल जाएगी, आप उसको देख लेना। एग्जाम मोड की अगर बात करें, 95% चांस है मार्च में जो नेक्स्ट मंथ एग्जाम होंगे वो ऑनलाइन मोड में होंगे। क्यों, उसके पीछे रीजन, पहली बात तो आपकी क्लासें ऑनलाइन मोड में चल रही हैं, जब क्लासें ऑनलाइन मोड में चल रही है तो एग्जाम ऑनलाइन मोड में होंगे। दूसरा रीजन, दिल्ली यूनिवर्सिटी बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है, ऑल ओवर इंडिया स्टूडेंट्स हैं। आपको पता है कोविड के केसेस दिल्ली के अंदर कम हुए हैं, ना कि पूरे इंडिया के अंदर। किसी भी तरीके से अगर कॉलेज खोल भी जाए, लेक्चर अटेंड भी करा दिया जाए, लेक्चर अटेंड करना इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता जितना इंपॉर्टेंट होता है एग्जाम देना। और ऊपर से दिल्ली यूनिवर्सिटी के जो एग्जाम होते हैं वो सिर्फ दिल्ली के अंदर होते हैं, तो ऑफलाइन एग्जाम लेने का मतलब हो गया दिल्ली यूनिवर्सिटी कहना चाहती है आप इंडिया के किसी भी स्टेट में हो, आपको दिल्ली आके एग्जाम देना होगा, जो बिल्कुल पॉसिबल नहीं है इतनी जल्दी। स्टूडेंट्स को कुछ वक्त दिया जाता है, अचानक से नहीं बोला जाता कि नेक्स्ट मंथ आपके एग्जाम हो जाएंगे ऑफलाइन मोड में, ऐसे अचानक तो नहीं बोल सकते। तीसरा एक और लॉजिक है, मैं आपको बताता हूँ। सेकंड फेज के एग्जाम होने जा रहे हैं थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर के, अभी मार्च में नेक्स्ट मंथ आप लोगों के साथ। उनके फर्स्ट फेज के एग्जाम हुए थे ऑनलाइन मोड में। जब फर्स्ट फेज के एग्जाम ऑनलाइन मोड में हुए थे ना, तो उस टाइम पर कहा गया था सेकंड फेज के एग्जाम होंगे जनवरी में। जनवरी में दिल्ली यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल्स की तरफ से कहा गया था कि सेकंड फेज के एग्जाम भी ऑनलाइन मोड में होंगे। बाद में कोविड के केस बढ़ गए और फिर उसको बोल दिया गया कि अब आपके एग्जाम पोस्टपोन हो गए सेकंड फेज के, अब होंगे वो मार्च में। तो ये कहा गया था कि सेकंड फेज के एग्जाम ऑनलाइन मोड में होंगे, क्योंकि थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर के फर्स्ट फेज के एग्जाम भी ऑनलाइन मोड में हुए थे। तो जब उन स्टूडेंट्स ने एग्जाम ऑनलाइन मोड में दिए थे तो सेकंड फेज के स्टूडेंट भी ऑनलाइन मोड में देंगे। तो दिल्ली यूनिवर्सिटी अभी इतनी काबिल नहीं हो गई है कि वो ऑनलाइन मोड और ऑफलाइन मोड के दोनों के एग्जाम एक साथ एक टाइम पे कंडक्ट करवा ले। उसका रिजल्ट आपको पता है वैसे कितना डिले आता है, एग्जाम प्रोसीजर में कितनी दिक्कत है, बुक्स डिस्ट्रीब्यूशन में कितनी दिक्कतें हैं, तो उसके लिए मैनेज कराना बहुत मुश्किल है। जब सेकंड फेज के थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर के एग्जाम ऑनलाइन मोड में होने जा रहे हैं, आपके साथ ही एग्जाम हो रहे हैं, उनकी डेट शीट भी आपके साथ ही आई है उनकी, तो बाकी स्टूडेंट्स के एग्जाम ऑफलाइन मोड में कैसे हो जाएंगे? जब दिल्ली यूनिवर्सिटी सीधे सीधे ये कहेगी कि कोविड की सिचुएशन को देखते हुए सेकंड फेज के थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर के एग्जाम ओबी मोड में हो रहे हैं, यानी ऑनलाइन एग्जाम हो रहे हैं, तो दिल्ली यूनिवर्सिटी ये कैसे कह सकती है कि सेकंड फेज के स्टूडेंट्स के लिए कोविड की सिचुएशन देखी जाएगी लेकिन फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स के लिए नहीं देखी जाएगी? ऐसा कैसे हो सकता है? तो इसके लिए चांसेस पूरे पूरे यही बनते हैं कि आप लोगों के ऑनलाइन एग्जाम होंगे। देखो मैंने अपनी तरफ से ये आपको एक्सप्लेनेशन दिया लॉजिकल, बाकी एंड में क्या होगा वो दिल्ली यूनिवर्सिटी बताएगी, वो दिल्ली यूनिवर्सिटी के हाथ में है सब कुछ तय करना। अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर, पासिंग क्राइटेरिया क्या है एग्जाम का।
कितने परसेंटेज में पास होते हैं, कितने नंबर लाने होते हैं एग्जाम में पास होने के लिए। तो उससे रिलेटेड मैंने एक डिटेल वीडियो बना रखी है कि कितने मार्क्स चाहिए होते हैं पास करने के लिए सेमेस्टर को। तो उस वीडियो का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा या फिर ऊपर आई बटन में दे दूंगा इस वीडियो के। आप वहां से जाकर उस वीडियो को देख लेंगे, उसमें आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि कितने परसेंटेज वाले स्टूडेंट्स पास होते हैं, किसी सेमेस्टर को क्लियर करने के लिए कितने पासिंग क्राइटेरिया, कितने मार्क्स चाहिए होते हैं। आप आराम से उसको देखिए, बहुत डिटेल में मैंने समझा रखा है। बार बार एक चीज़ के ऊपर डिस्कशन करने का कोई फायदा नहीं है। तो पासिंग क्राइटेरिया के लिए आप उस वीडियो को देख लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डलवा दूंगा। तो देखो, एग्जाम के मोड के ऊपर मैंने बता दिया, किस किस की होने वही बता दिया। बाकी जैसी दिल्ली यूनिवर्सिटी कोई फाइनल फैसला लेगी आप लोगों को इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, ऑफिशियल नोटिस आते ही। आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इस चैनल से जुड़े रहिए। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram Group का लिंक है, उसको जाके ज्वाइन कर लीजिए, उसमें आपको सभी तरीके की अपडेट मिल जाती है। बाकी जैसा होगा जो होगा आप लोगों को बता दिया जाएगा। अब बात करते हैं हमारे फोर्थ और सिक्स सेमेस्टर के स्टूडेंट से, आखिर उनकी डेट शीट कब आएगी, उनके एग्जाम कब होंगे। देखो, आप लोगों के एग्जाम की डेट दिल्ली यूनिवर्सिटी पहले ही बता चुकी है और ये बात मैं आपको पहले ही बता चुका था। फोर्थ सेमेस्टर के एग्जाम जो होने जा रहे हैं वो होंगे 9 मई से लेके 24 मई तक। सिक्स सेमेस्टर की बात करें तो उनके एग्जाम होने जा रहे हैं 11 मई से लेके 21 मई तक। इतना तो पता है, डेट्स तो क्लियर है। अब एग्जैक्ट कौन सी डेट पे कौन सा एग्जाम होगा वो अलग बात है, उसके लिए डेट शीट रिलीज की जाएगी। डेट शीट कब आएगी? डेट शीट आप मान के चलें कि लगभग होली के आसपास आएगी, यानी मार्च में, उससे पहले नहीं आएगी। अब बात करें आप लोगों के एग्जाम मोड, आखिर किस मोड में एग्जाम होगा, ऑफलाइन या ऑनलाइन। अब यहाँ भी मैं आपको बात करूँ, 70% चांस है एग्जाम जो है ऑनलाइन मोड में होगा। क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ? क्योंकि दिल्ली यूनिवर्सिटी अगर अभी रीओपन भी हो जाती है, मान लो क्लासेस स्टार्ट हो जाते हैं, पहले तो क्लासेस धीरे धीरे स्टार्ट होंगी, कंपलसरी करा नहीं जाएगा। फिर किसी तरीके से अगर मान लो कंपलसरी कर भी दिया जाता है तो भी धीरे धीरे सब कुछ सेट होगा। और क्लासेस होना और एग्जाम होना दो बातों में बहुत डिफरेंस है। क्लासेस स्टूडेंट मिस भी कर सकता है लेकिन एग्जाम मिस नहीं कर सकता। एक यूनिवर्सिटी, वो भी दिल्ली यूनिवर्सिटी, इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी, अपने ऑनलाइन सिस्टम को ऑफलाइन मोड में शिफ्ट कर दे इतनी जल्दी, बहुत मुश्किल है। तो थोड़ी सी दिक्कत तो आएगी दिल्ली यूनिवर्सिटी को, लेकिन अगर वो चाहे तो वो कर भी सकती है, लेकिन चांसेस अभी भी कह रहा हूँ कम है। आप लोगों के एग्जाम ऑनलाइन मोड में ही होने के 50 टू 60% चांस है, या मैं कहूँ 70% चांस है। लेकिन अभी भी 30% चांस ये भी हो सकते हैं कि आप लोगों के एग्जाम ऑफलाइन मोड में हो जाए। और खासकर फोर्थ सेमेस्टर वालों के तो फिर भी ऑनलाइन होने के चांस है, लेकिन सिक्स सेमेस्टर वाले तो ध्यान रखें कि उनके एग्जाम ऑफलाइन मोड में हो सकते हैं, क्योंकि उनका फाइनल ईयर है। ऊपर से आपने एक बार भी ऑफलाइन में एग्जाम नहीं दिए हैं। फोर्थ सेमेस्टर वालों को तो अभी दोबारा मौका मिलेगा फिफ्थ और सिक्स सेमेस्टर के भी एग्जाम देने। आप लोग का आखिरी सेमेस्टर है तो आप लोगों के एग्जाम ऑफलाइन मोड में हो सकते हैं, आप अपने ऑफलाइन की तरह से तैयारी करें।
बाकी जो भी होगा आपको अपडेट मिल जाएगी। आप इस चैनल से जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, हमारे Telegram Group से ज्वाइन हो जाएं। अब बात करते हैं आपके पासिंग क्राइटेरिया की। आप लोगों को पता है पासिंग क्राइटेरिया आपका क्या है, फिर भी कुछ स्टूडेंट्स फिर भी डाउट में रह जाते हैं, पता नहीं क्यों रह जाते हैं। अब मुझे नहीं पता, सिक्स सेमेस्टर के स्टूडेंट्स बोलते हैं पासिंग परसेंटेज कितनी होती है, जबकि वो फर्स्ट टू फिफ्थ सेमेस्टर दे के आ चुके हैं। अगर मैं फोर्थ सेमेस्टर की बात करूँ तो वो भी फर्स्ट टू थर्ड सेमेस्टर दे के आ चुके हैं, फिर भी पता नहीं उनको किस बात का डाउट है। तो अगर किसी को स्टूडेंट्स को डाउट है कि पासिंग क्राइटेरिया क्या होता है दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर, तो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, उसमें आपको डिटेल में बता रखा है कितने परसेंटेज चाहिए होते हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी में किसी सेमेस्टर को पास करने के लिए। आप उस वीडियो को देख सकते हैं, उसमें डिटेल में एक्सप्लेनेशन दे रखा है। तो मैंने आप लोगों के एग्जाम के बारे में बात कर ली, एग्जाम मोड के बारे में बात कर ली। अब बात करते हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी रीओपन कब होगी, उससे रिलेटेड वीडियो आपको इस चैनल पर थोड़ी देर बाद या फिर कल सुबह मॉर्निंग में मिल जाएगी। आप इस चैनल से जुड़े रहें कि दिल्ली यूनिवर्सिटी का क्या कहना है अपने कॉलेजेस को रीओपन करने को लेकर, तो आप उस वीडियो को देख लेना, उसमें डिटेल में आपको बता रखा होगा कि आखिर आपके कॉलेजेस को लेकर दिल्ली यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर क्या कह रहे हैं। बाकी इस वीडियो में इतनी जानकारी देनी थी। आई होप आपको ये वीडियो इंपॉर्टेंट लगी होगी, समझ में आई होगी मैं आपको क्या कहना चाहता हूँ। तो आपको इस चैनल पर इसी तरीके की इंपॉर्टेंट वीडियोस मिलती रहती हैं। आप इस चैनल से जुड़े रहिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आप मिलते हैं अपनी एक नई वीडियो के साथ।